CCPA ने की 31 जन्वरी से बजट सत्र बुलाए जाने के सिपारिश तो दो चरणों में बजट सत्र होगा और इसके लिए अब सिपारिश यहाँ पर की गई है तो पहला चरण 31 जन्वरी से 11 परवरी तक चलेगा दूसरा चरण 2 मार्ट से 3 अपरेल तक चलेगा तो आपको बता दे यह जानकारी यहाँ पर मिल रहे हैं कि 31 जन्वरी से 11 परवरी तक पहला चरण दूसरा चरण 2 मार्ट से 3 अपरेल तक चलेगा तो CCPA ने यह जानकारी आपर दी है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं और इसी को लेकर बजट सत्र बुलाने के सिपारिश की गई है 31 जन्वरी से 2 चरणों में होगा जहाँ 31 से 11 परवरी तक पहला चरण चलेगा दूसरा चरण 2 मार्ट से 3 अपरेल तक चलेगा तो बजट सत्र को लेकर जिस तरह से आर्टिक मदी मदी हुई है उसको लेकर बैठक भी पियमोदी की तरव से बुलाएगे तो आम बजट इस बार भी एक परवरी को पेश किया जाएगा बजट पेश होने से पहले पियमोदी की खास पहल है पियमोदी ने आम बजट के लिए लोगों से सुझाव भी मांगे है तो लोगों से सुजाब यहाँ पर बजट को लेकर पियम मोदी की तरफ से एक नई पहल यहाँ पर करते हुए तो पहला चरण 31 जनवरी से 11 परवरी तक चलेगा दूसरे चरण के अगर बात की जाए तो 2 मार्श से 3 अपरेल तक यह बजट सत्र चलेगा और इसके लिए पियम मोदी ने आम लोगों से भी सुजाब मांगे हैं और उन्हें के तरफ से दिये गए सुजाबों के आदार पर जो बजट है भुनाया जाएगा क्योंकि इस बजट से लोगों को काफी उमीदे होती हैं और उन्हें उमीदों पर खरा उतरने की कोशिश